जय हिंद दोस्तों, rakshit khanna के इस चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस video में मैं आपको तीन इंफॉर्मेशन दूंगा। चलते हैं पहली इंफॉर्मेशन की तरफ। दोस्तों एक आप ये Arrear Sheet देख रहे होंगे। दोस्तों ये बनाई है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने, किसी फैमिली पेंशनर्स की बनाई है इन्होंने एरियर की शीट OROP 2 की। तो एक पेंशनर ने किसी ग्रुप में शेयर किया था, तो मैंने एक बार इसे चेक किया कि वाकई में CPP स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने इनका एरियर ठीक बनाया या नहीं बनाया। दोस्तों जो इन्होंने एरियर कैलकुलेट करा है ये आधा कैलकुलेट करा है। इन्होंने करा है ये एरियर कैलकुलेट जून 2022 से फरवरी 2023 तक का। इनका एरियर बना है 12,479, बल्कि ये एक फैमिली पेंशनर है, इनका और भी एरियर बनता है। इनका जो रैंक था वो था एयरफोर्स का सीपीएल, यानी आर्मी में होते हैं ये नायक। तो इनकी नॉर्मल रेट की फैमिली pension चल रही है। पुरानी थी इनकी 18,427 का 60%, यानी 11,057। OROP 2 में हो गई 20,107 का 60%, यानी 12,065। तो इसी का डिफरेंस है 1008 रुपये। तो इसके अकॉर्डिंग CPP ने, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने इनका ये एरियर कैलकुलेट करा है और इसमें लिखा हुआ है वन बाई फोर्थ, यानी फर्स्ट इंस्टॉलमेंट इन्होंने रिलीज करी है। और बल्कि गवर्नमेंट के आदेश के अनुसार, सुप्रीम कोर्ट के आदेश के अनुसार फैमिली पेंशनर्स को फुल एरियर दिया जाना है। तो फिर ये एसबीआई आधा एरियर कैसे बना के दे रहा है, पहली इंस्टॉलमेंट क्यों दे रहा है? जो इन्होंने ये शीट बनाई, फर्स्ट इंस्टॉलमेंट यहाँ पे लिखा है रिलीज्ड, कितनी, 12,479। तो एक बार मैं इनसे बोलूँगा दोबारा जाइए बैंक और पूछिए कि इनका बाकी का जो अमाउंट है वो कहाँ गया, वो कब मिलेगा। आगे समझते हैं दोस्तों। एक मैं आपको Video दिखा रहा हूं, पहले आप ये Video देखिए, फिर मैं आपको आगे समझाऊंगा। तो दोस्तों आपने ये Video देखा, ये Video है मणिपुर का, जिसमें मणिपुर की माताएं, बहनें जवानों के सामने हाथ पैर जोड़ रही हैं अपनी बच्चों की सुरक्षा के लिए, ताकि जो जवान हैं वो इनके बच्चों की सुरक्षा करें दुश्मनों से। बिल्कुल दोस्तों, सिर्फ मणिपुर में ही नहीं, ऐसे बहुत से इलाके हैं जहां पे हमेशा खतरा बना रहता है।
आम आदमियों के लिए, बच्चों के लिए। तो ऐसे में उनकी रक्षा कौन करता है? वो करता है एक जवान। तो ऐसे माताओं का, बहनों का हाथ पैर जोड़ना जवान के सामने, ये एक बहुत बड़ी बात है। तो दोस्तों, जवान भी पूरी मेहनत से, पूरे सम्मान के साथ इनकी रिस्पेक्ट करता है और इनके आदेशों का पालन भी करता है। तो आपने ये video देखा मणिपुर का। आगे समझते हैं दोस्तों, एक और खबर है, वो है महबूबा मुफ्ती जी ने सेना पर लगाया आरोप। जैसा आपको पता है, जो महबूबा मुफ्ती जी हैं वो पहले जम्मू कश्मीर की मुख्यमंत्री भी रह चुकी है। तो इन्होंने सेना पे आरोप लगाया और बहुत ही गंभीर आरोप। क्या लगाया इन्होंने? सेना की 50 आरआर बटालियन के जवानों की ओर से पुलवामा की एक मस्जिद में घुसकर मुसलमानों को जय श्री राम के नारा लगाने के लिए मजबूर किया गया। दोस्तों, इनका आरोप है सेना की 50 आरआर बटालियन के कुछ जवान थे जो मस्जिद में गए और मस्जिद में जो मुसलमान थे उनसे जबरदस्ती जय श्री राम का नारा बुलवाने के लिए उन्हें मजबूर किया। और दोस्तों, उस टाइम गृह मंत्री अमित शाह जी भी जम्मू कश्मीर में मौजूद थे। जब भी यह वाकया हुआ उसके बाद जो सैन्य कमांडर हैं उनसे घटना की जांच कराने के लिए आदेश दिए गए। दोस्तों, अब मैं आपसे एक सवाल करूंगा। महबूबा मुफ्ती जी ने सेना के जवानों पर आरोप लगाया कि वो मस्जिद में घुसे और वहां के जो मुसलमान थे उनसे जय श्री राम का नारा लगवाने के लिए उन्हें मजबूर किया। तो मैं आपसे तीन प्रश्न पूछूंगा, आप नीचे मुझे कमेंट करिएगा। महबूबा जी हमेशा ही सेना पर आरोप लगाती रही हैं, क्या ऐसा है? दूसरा, महबूबा को पहले इस घटना की पुष्टि करनी चाहिए थी, पहले जांच पड़ताल करनी चाहिए थी, पूरी जांच पड़ताल हो जाती सैन्य कमांडर के थ्रू, तब ये कहती, तब बात अलग थी। कश्मीर में शांति है, उन्हें यह बात हजम नहीं है। जो ये तीन पॉइंट लिखे हैं इनमें से आप किस पॉइंट से सहमत हैं, आप नीचे कमेंट करके बताएगा। तो दोस्तों, ये चीजें मैंने आपको समझाई, आप क्या समझते हैं इन चीजों से, आप नीचे कमेंट करके बताएगा। Video आपको अच्छा लगता है video को लाइक करें और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you so much.